यशो मती महिया के नंद लाला बिना कच्छु भताए भाग गव जे भी ना सोचा तेरे बिना महिया बाबा ग्रत कैसे तोड़ेंगे देखो देखो अभी भी हास रहो लाँ जे क्या हो गवे इसे रुख प्रसाद लेके आते हूँ चमा कर दो महिया पर जैसे आपके लिए माहूं वैसे ही मेरे लिए एड़ फक इसी जे पूला राम का वर्त तुड़वाने जाना अवशक था रुख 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 यह सुदा परचक हो गई तुम अरे कौन से सबने लोक में चली जाती हो तुम बार-बार अब ही में बताओ माया का प्रभाफ मम्ता पर अधिक समय तक नहीं रह पाता प्रभू अले बोलो ने यह सुदार क्या सोच रही थी मैंने ना स्री नारायन को देखो है हाथ मोतो मैं भी देख रहूं यही तो है हमारे सामने यह वाले ना तो मैंने सक्षाद स्री नारायन को देखो है अभी अपने काना के भीतर देखो काना के भीतर ना मतलब काना और यह दोनों आमने सामने थे मैं कुछ संजो ना है सुदा नारायन और काना दोनों आमने सामने थे ना मेरे कहनेकार थे कि काना और स्री नारायन एक दूसरे के आगे पीछे थे अच्छा तो मतलब स्री नारायन आगे थे और काना पीछे था पर अगर काना पीछे था तो तुमने कैसे देखू और काना आगे था तो स्री नारायन पीछे थे यह सुधा एक बार फिर से सोच कर बताओ के नारायन आगे थे यह काना आगे था ठीक से अगर बता तो रही हुजी थोड़ दुन्दली दुन्दली ची स्मृतिय है बाबा इससे पहले की इनके संदे की अगनी स्मृति की वायू पाकर और भड़क जाए कुछ भी करो और बुझाओ इसे स्वपन देखो है तुमने हाँ संभावेब स्वपन नहीं था परियादी स्वपन था तो सुभा सुभा उठते ही उसकी स्मृति क्यों ना आई अब क्यों आ रही है उसकी स्मृति और वो भी तब से जब से मैं भोनाराम के आज से काना को ले के आई हूँ और जब मैं गई थी तो छड़ी मेरे हाथ में थी पर फिर काना ने मुझे छड़ी दी और मैं बैठी हुई थी इस बीच कछो तो हुआ है अब मुझे ही कुछ करना होगा उझे लगतो है जी जब मैं बहां गई ना गद पूरा करने का सुबर मूरत निकल जाएगो और अब तो भूख भी बहाँ तीवरा लग रही है ए नारायन मैं तो भूली गई के लला भी तो कल से भूख है ले खा संतान की चिंता में सब कुछ भूला दे ऐसी ही होती है मंता और काना को अच्छे से पतो है कि इसको लाब कैसे उठानो है ना बाबा लाबना मैं तो मैया की मंता का आनन्य उठाना चाहता हूँ चित्ता संभाव है उससे भी अधिक बल्राम काना को फिस से गौचारन आने के लिए केवल तू ही मना सकतो है तुम्हें ही वह छमता है हमारी टोली के मुख्य गोपालाक जो हो तू हाँ और काना के दाओ भी दो हो तू हाँ वो तूमको मनाना कर पाएगो तुसे छोटा होने के दाज़ते तुम्हारे है ते श का पालन तो करना ही कह यह को चिंता मत करो सक्षा हूँ मैं कच्छू कऊ और काना ना माने यह तो संभवी ना है आज जो हुआ ना जाने और कितने समय तक मेरा सत्य आपसे छीपा रहा पाएगा इसलिए अपसे अधिक से अधिक समय मैं आपके साथ ही बताऊंगा मैंने कह दिया तो समझ लो पथर पे रेखा खिच गई कल से काना हम सब के साथ अवस्य आएगो अपना सारा समय हमारे साथ बिताएगो अभी तक तेयार नहीं हुए तो दोख्शी कर सकते हो तुम आज मैं तुमारी एक ना सुनूंगा तुम चोटी मां के कारण वर्ण नहीं चल रहे हो या अब तुमें हमारे साथ लेना यह अच्छा नहीं लगता तो नहीं गौचारण में तुमाही रूची समाप्त हो गई हो ना दाओ ऐसा कछू ना है विग गौचारण नहीं बात प्रिया है और आप सथ का साथ भी तो फ पर गाहूं मैने बैया को भी बचन दीवा है कि मैं नहीं जाओंगा इसका अरत है कि मेरे बचन का कोई मूल नहीं नहीं है नहीं तुमसे बढ़ा हो काना तुमें मेरी आगया माननी चाहिए उज्चे भी तो बचन दियाता तुमने और आप समझ शूनां रहे मैंने काना मैं नहीं जा सकता हुआ हुआ है हुआ है है ऐसे कैसे नहीं आ सकते मैंने बल्कि हम सब ने तुम्हारी हर सरह रहत में तुम्हारा साथ दिया है चाहे माकन चोड़ियों या गचारन और अब तुम अपने दाव को ही दिखा के जा रहे हो सकता हुआ तुम्हारे लिए जानते हो इससे क्यासिद होता है काना कि तो छोटी मा के पुत्र नहीं हो कि तो छोटी मा के पुत्र नहीं हो दाओ ये क्या कहरो आप और नहीं तो क्या तुम उनके वास्तो भी पुत्र होते तो अपने दाओ के आगया कभी नहीं डालते ऐसा माची कहो दाओ मैं अपने माईया कही लला हूँ मुझे तो लगता है छोटी मा हाथ से ख्रेया करके लाई है तुम्हें आप ऐसे क्यों बोल रहे होता हूँ यूकि मा वह सत्य देख रहा हूँ जो तुम मैं ही देख पा रहे हो छोटी मा और छोटे बापा दोनों गोरे हैं और तुम अपना रंग देख लो सेंव विचार कर लो जित मैंने भी तोचा था बस बोला नहीं हाँ तो क्या हुआ मेरे तोचा का रंग अलोग है मैं उनी का इल लाऊँ बस थूप मैं तुम सबके साथ इतना खेला हूँ कि मेरे तोचा का रंग बदल को है बड़ बोली बात मति करका ना सुयम को बचाने के लिए हम पर दोश लगा रहो है लगत तो ये है कि तेरी तोचा सदर से ऐसी दिखा ना लगतो है जे कि बलान सही कह रहो है इसका अर्थ है किस जस्य में नन का कर ये सुदा काकी इसके हाट से ग्रेप करके आये है बालक हाट मत धोड़ी ना मलतो है हमारे घर में जो बचड़ा है उसको तो मेरे बाबा हाट से हिलाए थे पर मुझे हाट से कोई ना लायो है मैं अपनी मैया खाही लल्ला हूँ ये शुमती मैया कर नंज लाला ही हूँ मैं तुम्हे वन चलना है तो चलो या फिर मत चलो और चोटी मा और चोटे बाबा का लल्ला और नेका स्वांग करने की कोई आउ सकता नहीं है तुम भी अती करते हो का ना कब एक बालत की तरह व्यवार करते हो और कब भगवान की तरह भुस समझ में आता भगवान की तरह ? मैंने भगवान क्या क्या ? हाँ हाँ कहदिया तो कहदिया खड़े खड़े मेरा मूंतिया देख लो चलो या फिर तुम सब को भी अपने मईया के पल्लू में बंद कर गर बही रहना है जानते हो इससे क्या सी दोता है का ना कि तुम छटी मा के पुतर नहीं हो कि तुम छटी मा के पुतर नहीं हो क्या हो गौलला रोपनो रहा है अधेर वाइया को ना बतायेको लाला क्या हो हाँ लल्ला च्वेवेवे रोरो है लल्ला ? बता ! किसीने कर चुका ही है क्या ? क्या होगो लल्ला ? मैं आपका लल्ला ना हूँ ऐसा क्यों खेह रहा है तू ? क्या होगो ? आपका भी लल्ला ना हूँ वै लला करना हो जह क्यों कह रहो है लल्ला मुझे पता चल गया है ना आप दोनों का लल्ला ना हूँ कुछ भी उल्टा सीधा बोल रहो है वो मेरा ही लल्ला ना आप मुझे हाथ से किरा करकर लाई हो लल्ला तुझे किस ने गई कि हाथ में बालक मिलते हैं मिलते हैं पूरी गईया का बालक भी तो हाथ से ही आयो है अच्छा चनबर के लिए मान लिया कि हाथ में बालक मिलते हैं पर तुझे कैसे पता चला कि तुझे हाथ से ही लेके आए मेरा रंग देखो, और फिर अपना हाट देखो, मैरा के अंदेला जैसा हूँ, और आप दिल्की उजारी जैसी, बापा का रंग भी आप जैसा ही आए, तक मैं रावला हूँ उससे क्या अंदर बढ़ दो लिल्ला? पढ़ तू मैं, तभी सदाओ, अन्ने सभी सखान ऐसा कहा इस बात पर धानमती दे, मा की ममता और बाबा का सने, इसका कोई रंग ना हो तो है लल्ला? तो फिर आप में बताओ, मैं यह क्यों घुरी और मैं क्यों काला? हाट से आया क्रै होके, सुन हो गए कृष्ण धीर, मैया गोरी, बाबा गोरे लल्ला, चल मेरे साथ, अभी सिंदो हो जाएगो कि तु मेरा ही लल्ला है, चल यह दोनों लल्ला और महिया का मन कचो समझी ना तो, कचो ना कचो उटपड़ां करते ही रहतने दोना मैया ऐसे ले चारिया मुझे, काल क्यों? काल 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 काना आये हैं, कितने दिनों के बाद काना आये हैं आखे पत्थरा गए थी मार्क देखें देखते, आज बहुत दिनों के बाद आपके दर्शन करके मेरे वन का और मेरे मन का कोना-कोना जैसे खेल उठा हो बल्राम, तुम्हारी योजना का भी कोई लाद न हुओ योजना बनाएके छल में पसाना मुझे नहीं आता इस तब में तो केवल काला ही प्रवीन है कर उसने ये सुदा काकी से हम सब की शिकाईतर कर दी तो ले लगतो है, करी भी वो देखो आजा बल्राम बल्राम जे बसंती का है जे देख बसंती और उसका लल्ला वो गोपी उन दोनों की तवचा का रंग एक सा है कानहा तू देख के बता बसंती और उसके लल्ला का रंग एक सा है और जे देख डमरू इसका जनम तो तेरे सामने हुआ था न और उसकी मईया गोम थी इन दोनों के तवचा का मिलान कर एक सा रंग है साब के साब गोपानक सामने आओ अब तुम सब भी देख के बताओ दोनों के तवचा एक जैसी है या रंग अलग अलग है अलग अलग है स्रीदामा तेरी गईया जे देख सुभा उन दोनों का रंग एक सा है के अलग-अलग तो जब सुभा और स्यामू का रंग अलग हो सकतो है दमरू और कोमती का रंग अलग-अलग हो सकतो है और जे गोपी और पसंती का रंग अलग-अलग हो सकतो है तो भी जे सब मैया और लल्ला ही है ना